अपने YouTube channel Haresh classes में। आज के इस लाइव सेशन में हम 2019 के जो ऑल सेट्स हैं, इनका सॉल्यूशन देखेंगे और इससे पहले हम 2018 तक सॉल्व कर चुके हैं। तो आइए यहाँ से हम इन्हें समझना प्रारंभ करते हैं, जिसमें आपका फ़र्स्ट क्वेश्चन है he is most perfect gentleman. तो आप ध्यान रखें, परफेक्ट हो गया, क्या हो गया दोस्तों? परफेक्ट हो गया, एक्सट्रीम हो गया, राउंड हो गया, कंप्लीट हो गया। इनसे पहले ना तो आप मोर लगाएँ ना मोस्ट लगाएँ, क्योंकि यह भले से पॉजिटिव डिग्री में देखते हैं लेकिन अपने आप में पूर्णतः ही होते हैं, तो इनका सुपरलेटिव और कंपैरेटिव बनाने का कोई भी अधिकार नहीं है, तो इसीलिए आप यहाँ से मोस्ट हटा देंगे। तो आपका आंसर होगा ही इज़ अ परफेक्ट या perfect gentleman. Question number second को देखिए, she came later than I expected. यह क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, कॉम्पिटेटिव लेवल के हिसाब से भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो आइए इसमें समझने का प्रयास करते हैं। लेटर, तो इस लेटर का मतलब होता है दो व्यक्तियों में से वाद वाला, दो व्यक्तियों में से वाद वाला। इसका अपोजिट आप तैयार करते हैं तो फॉर्मर होता है। क्या होता है? फॉर्मर, जिसका मतलब होता है दो व्यक्तियों में से पहले वाला, दो व्यक्तियों में से पहले वाला। और इस लेटर का मतलब होता है दो व्यक्तियों में से वाद वाला, अर्थात ऑर्डर को बताता है, अर्थात क्रम को बताता है। लेकिन अब जो Tanu ji very good evening, आइए क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। तो इसमें आपको दिया है सी कैम लेटर, तो लेट का जो कंपैरेटिव होता है दोस्तों, लेट का जो कंपैरेटिव होता है वह ये होता है लेटर, यानी कि बाद में। यह तो किसका अब एंटोनियम है फॉर्मर का, यानी दो में से बाद वाला, और फॉर्मर दो में से पहले वाला। और लेट का कंपैरेटिव होता है लेटर, तो यहाँ बाद की बात की गई है, ना कि दोनों में से किसी एक की। तो आपके लिए यहाँ लेटर नहीं बल्कि ये वाला लेटर रहेगा L A T E R. Competitive level के हिसाब से भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखिए, राम्स ब्रदर और उसके बाद भी F S S car has been broken. तो फ्रेंड्स आप जानते हैं निर्जीव से पहले आपको एफ एस एस लगाने का कोई भी अधिकार नहीं है, केवल अलग से स्पेशल रूल होते हैं जिसके 10 या 11, जिन्हें अग-, अगले वीडियो लेक्चर में आपको समझाएंगे। तो आपका आंसर करेक्ट होगा। सबसे पहले आपको लिखना होगा द, उसके बाद आप लिखेंगे कार, उसके बाद आपको एफ एस एस को बदल देना है ऑफ में, the car of, उसके बाद आप लिख देंगे Ram's brother. Sameer Thakur hello, उसके बाद आप लिखेंगे राम्स ब्रदर, राम्स ब्रदर, और आगे लिख देंगे हैज बीन स्टोलन। आंसर होगा the car of Ram's brother has been stolen. तो जैसे आपसे कह दिया जाए टेबल्स लेग, क्या कह दिया जाए टेबल्स लेग, तो यह गलत होगा, आपको लिखना होगा द लेग ऑफ टेबल. अगला क्वेश्चन देखिए, काफी जबरदस्त है।
When he awoke comma he asked where I am. तो आप देखें पहला जो आपका क्लॉज है वैसे है एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, तो आप यहाँ देखें तो आपको देखने को मिलेगा अवॉक, अवेक का सेकंड फॉर्म है जो पास्ट इंडेफिनिट में है। उसके बाद आस्क्ड, यह भी देखें तो आस्क का सेकंड फॉर्म है, तो दोनों पास्ट में है तो यहाँ एम नहीं रहेगा। आप जानते हैं पास्ट में रखेंगे तो इसे आपको लिखना होगा वॉज। क्या लिखना होगा? वॉज। तो आपका आंसर बनेगा when he awoke comma he asked where I was. क्या लिखेंगे? I was. I hope आपको यह क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगले क्वेश्चन को देखिए, question number five, if I was you comma I would never do that. अब फ्रेंड्स इसमें जो कल्पना की गई है एक इमेजिनरी सेंटेंस है। क्या है इमेजिनरी सेंटेंस? यह कह रहा है कि यदि मैं तुम होता तो मैं यह कभी नहीं करता। तनु जी आपका आंसर बिल्कुल सही है, एकदम करेक्ट, परफेक्ट। तो आप जानते हैं आई यहाँ एक काल्पनिक सब्जेक्ट है और जो इंट्रोड्यूस करेगा वास्तव में you real subject को, इसीलिए काल्पनिक सेंटेंस में आपको यहाँ वर का यूज करना है। आप लिखेंगे if I were you, जैसे कि कांस में एक पक्षी होता, तो आप कह सकते हैं कि इफ या I wish I were a bird. तो इस प्रकार से इसे बनाते हैं। काश मैं करोड़पति होता, तो ऐसे सेंटेंसेज में जब भी आप इमेजिन करते हैं तो वहाँ सिंगुलर सब्जेक्ट हो या आई हो, सभी के साथ वर का यूज करते हैं। I hope यह भी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए, the area of Delhi is bigger than Agra. तो मैंने आपको पिछले वीडियो लेक्चर्स में भी इस कॉन्सेप्ट पर काफ़ी चर्चा की है कि तुलना लाइक वाइज होती है हमेशा। तो लेकिन यहाँ क्या कह रहा है कि दिल्ली का जो क्षेत्र है वह आगरा से अधिक बड़ा है। बताइए दोस्तों ये कहना सही है? या तो आप ये कहेंगे कि दिल्ली का जो क्षेत्र है वह आगरा के क्षेत्र से बड़ा है, तो then के बाद आप चाहें तो लिख सकते हैं द एरिया ऑफ आगरा। लेकिन जैसे ही आपने द एरिया लिखा तो नाउन का रिपीटेशन हुआ, तो ऐसे में कहना यह गलत होगा। तो नाउन के रिपीटेशन को रोकने के लिए सिंगुलर के लिए आपको then के बाद प्रोनाउन that of का यूज करना होगा, जिसका मतलब होगा आगरा का क्षेत्र। अगर यह प्लूरल होता तो आप लिखते those of. क्या लिखते? Those of. अगला क्वेश्चन देखिए, question number seven, mister P K Roy is a M P. Mister Roy is a M P. तो अगर आप देखें एम जैसे ही आपने लिखा तो इसका साउंड जो आया वह क्या आया दोस्तों? वोवेल साउंड। और वोवेल साउंड से पहले आप आर्टिकल ए नहीं बल्कि एन लिखना होता है, तो आप लिखेंगे N. Mister P K Roy is an M P. इस प्रकार से आपका आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, why are you afraid from him. तो आप जानते हैं अफ्रेड के साथ आपका फिक्स प्रपोजिशन होता है ऑफ। अफ्रेड हो गया, डिप्रीव्ड ऑफ हो गया, ये काफ़ी पूछे जाते हैं। तो why are you afraid of रहेगा, फ्रॉम की जगह पर क्या रहेगा? ऑफ।
सुग्रीव जी आपका आंसर बिल्कुल सही है, N M P. Question number, question number अगर नौ की बात करें तो बताइए क्या आंसर होगा। I prefer a pencil than a pencil. तो आप देखें प्रेफर हो गया, प्रेफरेबल हो गया और I O R ending comparison करने वाले जो भी एडजेक्टिव हैं उनके साथ मैंने बताया है कंजंक्शन देन नहीं बल्कि इनके साथ प्रपोजिशन टू का यूज करते हैं। तो आपने देखा प्रेफर है तो इसके साथ देन नहीं बल्कि टू रहेगा, परीक्षा में लगातार यह पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस को देखिए, काफी अच्छा क्वेश्चन है, पेन टू बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर दस को देखिए, mathematics are not an easy subject. Mathematics are not an easy subject, बताइए इसमें क्या होगा। तो आप देखें मैंने आपको बताया कि जो भी नाउन की एंडिंग आई सी एस पर होती है, देखने में आपको प्लूरल लग सकते हैं, लेकिन ये जनरल सेंस कन्वे करें तो हमेशा सिंगुलर होंगे और इनके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब से ही आप एग्रीमेंट बनाएंगे। क्या बनाएंगे? सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब से ही एग्रीमेंट। या तो इनसे पहले कोई पजेसिव एडजेक्टिव ना लगाया जाए जैसे माई, our, your, there, तो यह प्लूरल हो जाएंगे, या इनसे पहले आर्टिकल दा लगा दिया जाए। बिल्कुल तनु जी आपका आंसर सही है, यानी कि दा लगा दिया जाए, जैसे the mathematics of Ravi, the mathematics of Ravi, तो अब आपको आर लगाना होगा क्योंकि यह स्पेसिफिक हो गया है। तो यहाँ ध्यान रखना है आपको, जो मैथमेटिक्स एक विषय की बात की गई है तो आपको यहाँ एज लिखना होगा। अगर ये ऐसे लिख दें माई मैथमेटिक्स तो आप आर लिखेंगे क्योंकि इसमें आपकी संख्या जोड़ना घटाना सभी चीज आएगी, पूरी कैलकुलेशन, तो इसीलिए है प्लूरल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अलेवन को देखिए, he has been suffering from fever since three days. तो मैंने आपको ड्यूरेशन के बारे में कई बार बताया है कि जो आपके निश्चित समय होता है जैसे मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून और ओ क्लॉक, आपका सन हो गया, जैसे डेट हो गई, तो ये फिक्स रहती हैं। लेकिन थ्री डेज क्या पता भाई साहब कौन से तीन दिन, तो आप जानते हैं अनिश्चित के लिए आपको फॉर का यूज करना होता है। किसका यूज करना होता है? फॉर का। अगर ये ऐसे होता द लास्ट थ्री डेज तो आपका आंसर बिल्कुल सही था, फिर सेंस ही रहता। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें दिया है he is one of the best man that has ever lived. बताइए किन लोगों का आंसर आता है इस पर, बताइए इसमें क्या गलती है। तो अगर आप देखें इसमें आपको लगेगा कि मैन आ जाए तो that relative pronoun नहीं होना चाहिए। नहीं दोस्तों, दैट तो बिल्कुल सही लगा है, क्योंकि जब आपको सुपरलेटिव डिग्री देखने को मिल जाए, अब सुपरलेटिव डिग्री आप आसानी से पहचान सकते हैं, या तो आई ई एस टी सुफिक्स किया गया होगा या ई एस टी सुफिक्स किया गया होगा या एडजेक्टिव से पहले ही मोस्ट लिख दिया गया होगा। यह आपका सुपरलेटिव डिग्री का पहचान है। या आपको पहले क्लॉज में ओनली देखने को मिल जाए, ऑल देखने को मिल जाए, फ्यू देखने को मिल जाए, लिटिल देखने को मिल जाए, एवरीथिंग देखने को मिल जाए, तो इन सभी के साथ आप दैट ही लिखते हैं। लेकिन जैसे ही आपका रिलेटिव प्रोनाउन that हुआ तो इसका एंटीसीडेंट जो है वह man, M E N, plural form में है, तो आप जानते हैं इसी के अकॉर्डिंग आने वाला हेल्पिंग वर्ब या मैन वर्ब लगाया जाएगा। तो आप जानते हैं एम ए एन उसका प्लूरल होता है एम ई एन, तो इसीलिए हैज नहीं बल्कि आपको लिखना होगा हैव. क्या लिखना होगा? हैव. तो आप इसका आंसर बनाएंगे he is one of the best man that, उसके बाद आप लिख देंगे यहाँ हैव एवर लिव्ड। क्लियर हुआ होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, these news have disturbed the peace of mind. बताइए इसमें क्या गलती है, बताइए इसमें क्या गलती है दोस्तों। तो अगर आप ध्यान से देखें न्यूज अपने आप में, फर्नीचर अपने आप में, ये सिंगुलर होते हैं, तो डिमॉन्स्ट्रेटिव जो भी आपके प्रोनाउन होते हैं या डिमॉन्स्ट्रेटिव जो भी एडजेक्टिव होते हैं वह इन्हीं के अकॉर्डिंग लगाएंगे। तो दिस अपने आप में सिंगुलर होता है, तो इसके लिए आपको लिखना होगा दिस। क्या लिखना होगा? दिस। और यहाँ अपने आप में पहले से सिंगुलर है तो आप हैज ना, हैज लिखना होगा, हैव की जगह पर क्या लिखना होगा? हैज। आंसर होगा this news has disturbed the peace of mind. अगले क्वेश्चन को देखिए, काफी अच्छा क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन को देखिए, अच्छा क्वेश्चन है जिसमें आपको दिया है, एक मिनट देखिए क्या दिया है आपको, it is I who is your best friend. It is I who, तो अगर देखें इट यहाँ एक डमी सब्जेक्ट है जो इंट्रोड्यूस कर रहा है रियल सब्जेक्ट आई को, तो आई तो लिखा बिल्कुल सही है। हु इसका एंटीसीडेंट हुआ, यानी रिलेटिव प्रोनाउन है हु, तो उसका एंटीसीडेंट हुआ आई। तो अभी मैंने ऊपरले सेंटेंस में भी आपको बताया, तो आई के अकॉर्डिंग ही हेल्पिंग वर्ब लगाई जाएगी या मेन वर्ब या लिंकिंग वर्ब, तो आप लिखेंगे यहाँ am. Mobile and twin craft Ajit Singh, आपका बहुत बहुत अभिनंदन, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इसमें देखें तो it is I who am your best friend, यह आंसर होगा आपका। अगले क्वेश्चन को देखिए, being a cold night comma I stayed in my house, इसका आंसर क्या होगा बताइए दोस्तों। तो जैसे ही आप देखें बीइंग अ कोल्ड नाइट, अगर आप पार्टिसिपल का समझेंगे तो बिल्कुल सही लगेगा आपको, लेकिन दोस्तों ये बताइए आई की यहाँ ठंडा नाइट होगा? नहीं, यह मौसम की बात कर रहा है, तो आपको लिखना होगा it being. और यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इस बार भी पूछा गया था 2022 में। It being a cold night comma I stayed in my house, क्योंकि देखें यह भी सब्जेक्ट अलग है, यह भी सब्जेक्ट अलग है, तब नॉमिनेटिव से आप बनाते हैं तो आपका पहला सब्जेक्ट लिखा रहता है जो डिफरेंट होता है, उसके बाद आप ऐसे ही सेंटेंस को लिख देंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए सोलहवां, I am grateful for you to your kindness. Grateful के साथ आपका फिक्स प्रपोजिशन होता है जिसे लिखना होता है आपको टू।
सात बजे लाइव आते हैं अजीत जी, सात बजे बिल्कुल सात एक या सात के लमसम लाइव होते हैं। तो आप लिखेंगे I am grateful, तो इसके साथ फिक्स प्रपोजिशन होता है आपका टू, और यहाँ आपको लिखना है किसी उसकी दयालुता के लिए, तो आप टू की जगह पर लिखेंगे फॉर। आपका आंसर होगा I am grateful to you for your kindness, for your kindness. अगला क्वेश्चन देखिए, अच्छा क्वेश्चन है। There are fine furniture in my house, there are fine furniture, तो मैंने बताया फर्नीचर अपने आप में अनकाउंटेबल नाउन होता है, जो सिंगुलर होता है तो आपकी हेल्पिंग वर्ब भी यहाँ सिंगुलर रहेगी, आप लिखेंगे is. There is fine furniture in my house, इस प्रकार से आंसर सही होगा। अगर गलती से आपको यहाँ एस भी देखने को मिल जाए तो आप हटा देंगे, फर्नीचर्स नहीं लिखेंगे, जैसे एडवाइसेज नहीं लिखा जाता है उसी प्रकार से। अगला क्वेश्चन देखिए, I am grateful, ये तो हो गया शायद। अठारहवा देखिए, he comma you and I are friends, बताइए इसमें क्या गलती है। तो आप देखें जो गुड एक्ट होता है, रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो उनके लिए आप दो तीन एक का फॉर्म लिखते हैं। सबसे पहले सेकंड पर्सन जिसमें आपका केवल यू होता है, उसके बाद थर्ड पर्सन जिसमें ही सी it दे हो सकता है, और थर्ड पर्सन फर्स्ट पर्सन की बात करें तो आई और वी। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना होगा, सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन कौन दिया है इसमें, यू, तो सबसे पहले यू लिखेंगे, उसके बाद आप ही लिखेंगे एंड आई आर फ्रेंड्स, बिल्कुल यह सही हो जाएगा, यानी you comma he and I are friends. अगला क्वेश्चन देखिए, sitting on the gate comma a scorpion stung him. तो आपको यह केस इन अपोजिशन की तरह लिखना होगा, पहले इसे लिखेंगे फिर कॉमा लगाकर sitting, sitting on the gate, on the gate और फिर आगे लिख देंगे आप स्टंग हिम, यानी कि गेट पर बैठे हुए मुझे एक, यानी उसे एक बिच्छू ने काट लिया। अगला क्वेश्चन देखिए, यह क्वेश्चन काफी अच्छा है। His parents deprived him with all he, all he had, यानी कि उसके पिता ने उसे वंचित कर दिया जो कुछ भी उसके पास था। तो फ्रेंड्स डेप्रिव्ड, यह जो वर्ब होती है इसका मतलब होता है किसी एडवांटेज से वंचित कर देना, तो इसके साथ फिक्स प्रपोजिशन होता है ऑफ, तो विद के स्थान पर आपको लिखना होगा of. His parents deprived him of all he had, इस प्रकार से यह आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, और यह तो बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन है जिसे आप देखकर आसानी से आंसर लगा सकते हैं। She have sung a song, आप जानते हैं सी सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसके साथ हैव नहीं बल्कि आपको हैज लिखना होगा। कभी-कभी एग्जामिनर ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, तब वो चलेंगे 22 की तरफ। तो the number of invites are increasing, इसमें क्या आंसर होगा?
इसमें क्या आंसर होगा बताइए। तो आप देखें the number of, the number लग गया तो वह डेफिनेट होगा। इसके बाद द नंबर के बाद तो आपको प्लूरल काउंटेबल नाउन लिखना होगा, लेकिन हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर लिखनी होगी, तो आप आर नहीं बल्कि एज लिखेंगे। अगर द नंबर की जगह पर आ नंबर होता, क्या होता दोस्तों, आ नंबर, तो आपको इसके बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन और प्लूरल ही हेल्पिंग वर्ब लिखनी होती। नहीं आया समझ में? द नंबर ऑफ के बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन तो आएगा, लेकिन हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर आएगी, और आ नंबर ऑफ के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन होगा और प्लूरल ही हेल्पिंग वर्ब होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, Milk is preferable than tea. तो मैंने बताया प्रेफर हो गया, प्रेफरेबल हो गया, और कंपैरिजन करने वाले आई ओ आर, तो इनके साथ आपको क्या लिखना होता है, then के स्थान पर टू। तनु जी आपका आंसर एक बार फिर से सही है, तो आप लिखेंगे milk is preferable to tea. Question number सत्ताईसवां देखिए, This news is very good to be true. तो आप जानते हैं टू का पेयर एडवर्ब टू से ही बनता है, तो आपको यहाँ टू लिखना होगा, एडवर्ब टू। तो आंसर होगा this news is too good to be true. Very को यहाँ से हटा देंगे। आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जिसमें आपका बाईसवां क्वेश्चन है। अपना दिमाग लगाइए कितने इंटेलिजेंट हैं आप, बताइए क्या आंसर होगा इसमें, बताइए। सुग्रीव आपका आंसर बिल्कुल सही है भाई। ये बताइए गॉड सेव्स मी, भगवान मुझे बचाते हैं, कहना सही है कि नहीं है, सेंसिबल होगा कि नहीं होगा, बताइए इसमें क्या गलती है। गॉड सेव्स मी, बताइए इसमें क्या गलती है। गॉड सेव्स मी, बताइए क्या गलती है इसमें। तो आप लोग, कई टीचर्स ऐसे होते हैं, कहते हैं कि गॉड सिंगुलर भी होता है, प्लूरल होता है, कि गॉड सेव कर, कर दीजिए। नहीं दोस्तों, ये कहना बिल्कुल गलत होता है। क्या भगवान हमें बचाते हैं, ऐसा तो कहना संभव नहीं है। तो यह हमेशा वॉकेटिव केस में लिखा जाता है गॉड। तो आप या तो ऐसे सही कर सकते हैं गॉड सेव मी। तनु जी इस बार आपका आंसर बिल्कुल गलत है, आप लिखेंगे God save me, God save me. आपको यहाँ ध्यान रखना है गॉड के बाद कॉमा लिखना होगा, जो वॉकेटिव केस में लिखा जाएगा गॉड सेव मी। या फिर पूरा सेंटेंस इसका समझना चाहें तो यह एक ऑप्टेटिव सेंटेंस होता है, जिसका पूरे का मतलब होता है may God save me, may God save me, यानी कि भगवान हमें बचाए, भगवान हमें बचाए, यह सेंटेंस होता है। या तो आप गॉड उसके बाद कॉमा लगाकर लिखेंगे सेव मी, यानी गॉड जो है वह वॉकेटिव केस में लिखा जाएगा, या आप लिख सकते हैं मे गॉड सेव मी। इस प्रकार से होता है ऑप्टेटिव में। कभी यह तो नहीं है भगवान हमें बचाते हैं, ऐसे तो नहीं कहेंगे भगवान हमें बचाए, भगवान तुम्हें बचाए, ऐसे भगवान तुम्हें दीर्घायु करें, भगवान आपको आशीर्वाद प्रदान करे, तो इस प्रकार से बनाए जाते हैं। तो इसीलिए आपका यह होगा गॉड कॉमा सेव मी। आप इसे प्लूरल ना समझें गॉड को, क्योंकि यह सिंगुलर ही होता है, इस चीज़ को माइंड भी कर लें। अगला क्वेश्चन देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Many a boy were playing in the field. तो आपको कॉन्सेप्ट बताया गया है कि मैनी के बाद में, मैनी के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन आना चाहिए, प्लूरल काउंटेबल नाउन आना चाहिए और प्लूरल ही हेल्पिंग वर्ब आनी चाहिए।
मैनी के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन और प्लूरल हेल्पिंग वर्ब। जैसे यह होता many boys were playing in the field, बिल्कुल सही था। मैनी बॉयज़, बॉयज़ और लिखना होता many boys were playing in the field. अगर यह दिया है आपको मैनी और उसके बाद आपको ए या एन देखने को मिल जाए तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन रहेगा और सिंगुलर ही हेल्पिंग वर्ब रहेगी दोस्तों। मैनी ए और एन के बाद सिंगुलर आने वाला काउंटेबल नाउन रहेगा और सिंगुलर ही हेल्पिंग वर्ब रहेगी। तो क्या समझिए आप, मैनी ए दिया है तो आपको बॉय ही लिखना है और यहाँ वर गलत है, यहाँ लिखना होगा वॉज। क्या लिखना होगा? वॉज। इतना क्लियर हुआ होगा। अगले क्वेश्चन में दिमाग लगाइए दोस्तों, क्या गलती है। What are you doing since morning, बताइए बताइए क्या गलती है दोस्तों इसमें। फॉर, बिल्कुल अच्छा जी, और क्या गलती है? फॉर से मतलब नहीं है, सिंस तो बिल्कुल सही है, मॉर्निंग फिक्स होता है, आपको पता है अब नाइट होगी, नाइट के बाद सुबह ही होगी, तो सिंस तो बिल्कुल सही लगा है जी, सिंस बिल्कुल सही लगा है। बताइए तो आप देखें what are you doing since morning, जब आपको देखने को मिला है कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की बात कर रहा है तो आर कहाँ से आएगी दोस्तों, आपको लिखना होगा have been. क्या लिखना होगा? What have you been, you के बाद आप लिखेंगे been. What have you been doing since morning, आपको आर को रिमूव कर देना है। क्लियर हुआ होगा, क्योंकि आपको यही नहीं है कि सिंस फॉर ही चेंज करना है, कभी-कभी वह टेंस की हेल्पिंग वर्ब में भी गलती दे देता है, इसीलिए आप लिखेंगे what have you been doing since morning. अगला क्वेश्चन देखिए लास्ट में क्या कहता है आपसे, sun gives us light and life. बताइए तनु जी, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं, बताइए अगला क्वेश्चन बताइए। The sun gives light and life, अगर आपने मेरे शब्द पकड़े हो तो शायद आंसर भी बना हुआ है, बताइए। Sun gives us light and life, तो मैंने आपको बताया है कई बार जो इस ब्रह्मांड में यूनिक चीज़ हैं, जैसे कि सन हो गया, मून हो गया, अर्थ हो गया, आपकी चारों दिशाओं के नाम हो गए, तो इनसे पहले आपको हमेशा आर्टिकल द लगाना होता है, तो आप लिखेंगे the sun gives us light and life. इस प्रकार से आपका 2019 का जो सेट था वह मैंने पूरी तरह से कंप्लीट करा दिया। अब आप बताएंगे किसी को कोई समस्या या परेशानी तो नहीं है, कोई डाउट तो नहीं है। वीडियो को एक बार आप बाद में देखकर एक अपना समझ में आया हो तो कमेंट अवश्य दें। अगर किसी को समस्या नहीं है तो बताइए, आज की लाइव स्ट्रीम को यहीं रोकते हैं। किसी को कोई समस्या है तो बताइए, नहीं है तो वही बताइए। बताइए दोस्तों, कोई समस्या परेशानी हो आपको, चिंता विपत्ति आपत्ति चायपत्ती विपत्ति पति पत्नी कुछ भी हो तो बताइए। तनु जी नो, वेरी गुड। अपनी प्रैक्टिस को लगाइए, आपको काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि एक पेपर की तैयारी आपको अलग से नहीं करनी पड़ेगी, ये मेरी गारंटी है। तो have a sweet dreams, good night, bye bye, till take care, have fun, thanks for watching.